Assalamualaikum students, I am the teacher of Supreme Education School System. I hope all of you are fine at home. You know, virus is spreading all over the world. So please students, stay home, stay safe and keep clean yourself. Students, our workbook of Urdu-Bee, page number 8 or 9, 8 or 9. Page number 8, there is a really nice thing. un-1 and 2 or 9 cards. Here, where have we gang, it is 1-1 and 2-2 and 2-2 cards. This 1-1 and 2-2 cards you learn. Together, the 1-2 cards aresystem. यहाँ पर उन्होंने हमें वाहे जमा दिये हुए हैं आगे ब्लैंक है इसमें हमने जमा देख देख कर लिखने हैं पहला है आवाज जमा इसकी होगी अगर ज्यादा आवाज होगी ज्यादा लोगों की आवाज होगी तो वो कहलाएंगी आवाजें रात रातें तलवार तलवारें दवात दवातें बकरी बकरियां मेज मेजें सड़क सड़कें मस्जिद मस्जिदें पैंसिल पैंसिलें चीज चीजें तो students यह हमारे वाहिद जमा थे आपने यह जमा जो है वो यहाँ पे as it is अपने अगली blank पे लिखने है और इनको याद भी करना है move to the next page हमारा जो अगला काम है वो है सरगर्मी है कोई एक हमें वाहिद जमा की सरगर्मी दी है इसमें भी हमने क्या करना है वाहिद और जमा जो है उसके आगे उसके जमा लिखने है तो हमारा पहला लख जो है वो है तोफ़ा तोफ़े यहाँ पे भी तोफ़े बंदूक बंदूकें चादर चादरें यह स्में वाहिद जमा हमारे page number 8 की तरह की हैं इसमें हमने क्या करना है सिर्फ के वाहित जमा को समझने की कोशिश करनी है और इनकी जो जमा है वो अगली ब्लैंक में लिखती जानी है इसके बाद जो हमारा काम है वो है हिंसी गिंती लिखें ग्यारा से बीस तक कहां तक ग्यारा से बीस तक यह देखें हमें उन्होंन चोदा, पंदरा, सोला, स्तारा, अठरा, उनिस, बीस यह हमारे पास हिंसी गिंती है हमने same as it is इसकी आगे इसकी blank में इस जैसी ही गिंती को लिखते जाना है तो students आपकी home assignment यह है कि आपने यह page number 8 और page number 9 जो है उसको बहुत ही नीट तरीके से अपनी workbook पे no doubt करना है इसको याद करना है और वाहिद जमा को समझने की कोशिश करनी है कि किस तरह वाहिद से जमा बनते हैं कि वाहिद कहते हैं एक चीज़ को और वही चीज़ें अगर ज्यादा हो जाएं तो वो क्या बन जाती है जमा जैसा पैंसिल और पैंसिलें ठीक है किताब, किताबें, कुरसी, कुरसियां जब एक चीज़ होगी तो वो वाहिद और दो चीज़ें होगी या दो से ज्यादा तो वो जमा हो जाएंगी सेम इसी तरह आपने वाहिद के आगे इसके जमा लिखने हैं पैज नमबर एट पे बी और पैज नमबर नाईन पे भी उसके बाद हमार पास इंति धी हिंसिग इंति हमार पास 11 से 20 तकी अपने हिंसिय गिंति को भी अच्छे तरीके से अपनी वक बुक पे नोट डाम करना है आप अपना काम घर पे करते रहें, आपने पूरे हफदे में ये काम complete करना है और अपना काम की जो picture है वो हमें WhatsApp करते रहें ताके हमें भी idea होता रहे कि आपने काम जो है वो कर लिया है तो students I hope you will understand this lecture Stay home, stay safe and keep clean yourself Allah Hafiz